नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
नई नियोजन नीति के खिलाफ 9 जून को विशाल मशाल जुलूस। साठ चालीस नियोजन नीति को वापस कर खतियान आधारित संवैधानिक नियोजन नीति की मांग को लेकर इन दिनों छात्र संगठनों का आंदोलन जारी है। जेएसएसयू के छात्र नेता देवेंद्र नाथ महतो ने बताया है कि बयालीस सत्ताधारी विधायक समेत कुल बहत्तर विधायकों का लिखित समर्थन प्राप्त किया गया है। नब्बे प्रतिशत विधायकों ने साठ चालीस नए शर्तों का समर्थन करते हुए खतियान आधारित संवैधानिक नियोजन नीति पर जोर दिया है। इसके अलावा छात्र संगठनों द्वारा राज्य के तेरह सांसदों द्वारा भी लिखित समर्थन प्राप्त किया गया। देवेंद्र ने कहा है कि इन विधायक सांसद समर्थन प्राप्त दस्तावेजों को स्पीकर के समक्ष प्रस्तुत किया जाएगा। वहीं राज्यपाल एवं राष्ट्रपति के समक्ष भी प्रस्तुत कर झारखंडी जन भावना से अवगत कराया जाएगा। छात्र नेता देवेंद्र महतो ने बताया है कि साठ चालीस नियोजन नीति को वापस कर खतियान आधारित संवैधानिक नियोजन नीति को लागू करने की मांग को लेकर छब्बीस मई से आंदोलन के दूसरे चरण की शुरुआत हो चुकी है। इसके तहत ढोल, ढाक, मांदर के थाप के साथ राज्य के सभी चौक चौराहा, हाट बाजार एवं प्रमुख सार्वजनिक स्थानों में अपने पारंपरिक वेशभूषा के साथ सखुआ पत्ता परिभ्रमण कराया जाएगा। सरकारी स्कूलों में अब हफ्ते में दो दिन खेल कूद। Jharkhand के सरकारी विद्यालयों के संचालन के लिए नई समय सारणी जारी की गई है। इस संबंध में मंगलवार को पत्र जारी कर दिया गया। नई समय सारणी में अब छुट्टी के बाद शिक्षक व विद्यार्थी खेल कूद के लिए एक घंटा अतिरिक्त नहीं रुकेंगे। अब सप्ताह में दो दिन स्कूल अवधि के दौरान ही दो दो घंटे खेलकूद के लिए निर्धारित किया गया। वहीं प्रत्येक सप्ताह एक घंटी बच्चों को पुस्तकालय के लिए निर्धारित किया गया। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा इस संबंध में जिलों को निर्देश जारी कर दिया गया। बुधवार व शनिवार को शारीरिक स्वास्थ्य को बढ़ावा देने के लिए एक घंटी पीटी, ड्रिल, योग आदि गतिविधि संचालित की जाएगी। वहीं योगमय Jharkhand कार्यक्रम के तहत स्कूलों में योग से संबंधित गतिविधियों का आयोजन किया जाएगा। किसी जिला में किस प्रकार खेल को प्राथमिकता दी जाए, इस संबंध में भी जिला को निर्देश दिया गया है। Jharkhand के नक्सल प्रभावित सिर्फ तीन जिलों को मिलेगा एसआरई फंड। Jharkhand के सिर्फ तीन नक्सल प्रभावित जिलों को एसआरई फंड सुरक्षा संबंधी व्यय मिलेगा। इसमें चाईबासा, लातेहार, लोहरदगा जिला शामिल हैं। इसे लेकर जल्द ही गृह मंत्रालय के द्वारा आवेदन जारी किया जाएगा। गौरतलब है कि एसआरई फंड उग्रवाद प्रभावित क्षेत्र में पुलिस बल को साधन सुविधा उपलब्ध कराने के लिए खर्च किया जाता है। हाल के महीनों में Jharkhand के अलग अलग जिलों में नक्सली संगठनों के खिलाफ लगातार अभियान चलाया जा रहा है, जिसकी वजह से कई जिलों में नक्सलियों की उपस्थिति न के बराबर हो गई है। वहीं Jharkhand के अठारह जिलों के एसपी के साथ एसआरई फंड को लेकर उनतीस मई को एडीजी अभियान की अध्यक्षता में समीक्षा बैठक हुई थी। यह बैठक एसआरई फंड को लेकर आयोजित की गई है।
ईडी के छापे पर बाबूलाल का तंज, बोले Jharkhand में लूट तंत्र चल रहा है। ईडी ने मंगलवार को राजधानी Ranchi और गोड्डा के कई ठिकानों पर ताबड़तोड़ कार्रवाई की है। कांग्रेस विधायक प्रदीप यादव सहित उनके करीबियों और कुछ ठेकेदारों के यहां कार्रवाई की गई। ईडी ने कार्रवाई के दौरान एक स्थान से 60 लाख रुपए भी जब्त किए हैं। अब इस कार्रवाई को लेकर Jharkhand बीजेपी Jharkhand की हेमंत सोरेन सरकार पर हमलावर हो गई है। बाबूलाल मरांडी ने सिलसिलेवार ट्वीट के जरिए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पर निशाना साधा है। बाबूलाल मरांडी ने आरोप लगाया है कि मुख्यमंत्री Jharkhand के गहरे कुएं में गिरा चुके हैं। बाबूलाल मरांडी ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पर भ्रष्टाचार पर चुप्पी साध लेने का आरोप लगाया। वहीं बाबूलाल ने यह भी कहा है कि कई नौकरशाह भी इसकी जद में आएंगे। सलमान के पेट से निकला महिला के सोने की चेन। Ranchi की एक महिला से सोने की चेन झपट कर उस चेन को निगल जाने वाले सलमान के पेट से आखिरकार डॉक्टरों ने सोने की चेन को निकाल ही लिया है। बता दें, रिम्स के डॉक्टरों की टीम ने चार दिनों की अथक मेहनत के बाद बीते शनिवार को आखिरकार बिना चीर फाड़ किए ही सोने की चेन को सलमान के पेट से निकाल लिया। Ranchi में आरजेडी कार्यालय के समीप महिला से चैन छिनताई की वारदात को अंजाम देकर उसे निगलने वाला आरोपी सलमान रिम्स में ही भर्ती है। हालांकि मंगलवार को रिम्स चिकित्सकों के प्रयास से आरोपी की छाती में अटका सोने का चेन मलद्वार से निकाल लिया गया। रिम्स प्रबंधन ने चेन को पुलिस को सौंप दिया है। Jharkhand में लव जिहाद। Jharkhand में लव जिहाद का मामला सामने आया है। मुंबई में रहने वाली एक मॉडल ने Ranchi में मॉडलिंग की कोचिंग चलाने वाले तनवीर अख्तर पर लव जिहाद का आरोप लगाया है। मॉडल ने आरोपी पर मुंबई में दुष्कर्म का केस दर्ज करवाया। जानकारी के अनुसार मूल रूप से बिहार की रहने वाली एक लड़की मॉडलिंग का गुर सीखने Ranchi आई थी। मॉडलिंग सिखाने वाले तनवीर अख्तर ने खुद को यश हिंदू बताकर उससे दोस्ती की। अब उस पर धर्म परिवर्तन करने और शादी करने का दबाव डाल रहा है। पीड़िता का आरोप है कि आरोपी 2021 से ही उसके साथ दुष्कर्म करता रहा है। अश्लील फोटो वायरल करने की धमकी देकर ब्लैकमेल करता रहा। तनवीर ने किसी को बताने पर परिणाम भुगतने की धमकी भी दी है। दिल्ली के मुख्यमंत्री दो को आएंगे Ranchi. दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल केंद्र सरकार के अध्यादेश के खिलाफ राष्ट्रीय स्तर पर मुहिम चलाने के प्रयास में हैं। इस कड़ी में वे मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से भी मुलाकात करेंगे। केंद्र सरकार द्वारा दिल्ली को लेकर लाए गए अध्यादेश के खिलाफ मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल विपक्षी नेताओं से मिल रहे हैं। उन्होंने ममता बनर्जी, उद्धव ठाकरे, शरद पवार और सीताराम येचुरी से समर्थन मांगा था। अब वे सीएम केजरीवाल, एमके स्टालिन और हेमंत सोरेन से मुलाकात करेंगे। बता दें कि केंद्र सरकार द्वारा दिल्ली को लेकर लाए गए अध्यादेश के खिलाफ अरविंद केजरीवाल तमाम दलों का दरवाजा खटखटा रहे हैं, जो भाजपा के खिलाफ उनका साथ देने को तैयारी हो सके।
jac board कॉमर्स में चार तो आर्ट्स में दो प्रतिशत तक घटा सफलता दर। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल ने ससमय रिजल्ट प्रकाशन का दम दिखाया तो लेकिन छात्र छात्राओं के सफलता दर में अब की बार पिछले वर्ष की तुलना में दो और चार प्रतिशत की कमी आई है। इस बाबत खुद जैक बोर्ड अध्यक्ष डॉक्टर अनिल कुमार महतो ने रिजल्ट घोषणा के दौरान स्वीकारा कि वर्ष 2023 में सफलता का दर घटा है, जिसे अगले वर्ष पाटने में टीचर्स का अहम रोल हो सकता है। इसके लिए उन्होंने आगामी वर्ष होने वाली परीक्षा के सफल आयोजन से लेकर स्कूलों में सही तरीके से पठन पाठन तक की बात कही। उन्होंने कहा है कि जैक बोर्ड का दायित्व ससमय मूल्यांकन के साथ साथ रिजल्ट प्रकाशन का है। जहां तक पठन पाठन की बात है तो इस दिशा में पूरे राज्य के स्कूल प्रधानों को सार्थक पहल करनी होगी। दामोदर महोत्सव में शामिल हुए राज्यपाल। राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन मंगलवार को दामोदर बचाओ आंदोलन द्वारा मां छिन्नमस्तिका मंदिर में आयोजित दामोदर महोत्सव में शामिल हुए। इस दौरान उन्होंने मां छिन्नमस्तिका की पूजा अर्चना की और गंगा आरती में भी शामिल हुए। दामोदर महोत्सव को संबोधित करते हुए राज्यपाल ने प्रदूषित हो रही नदियों के बारे में विस्तार से बात की है। राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने कहा है कि औद्योगिक विकास जरूरी है, लेकिन यह नदियों के प्रदूषण की कीमत पर नहीं होना चाहिए। उन्होंने कहा है कि Jharkhand में दामोदर सिर्फ नदी ही नहीं बल्कि लाइफ लाइन है, इसे किसी भी कीमत पर प्रदूषित नहीं होने देना है। राज्यपाल ने कहा है कि बहुत पहले वह जर्मनी गए थे, वहां उन्होंने एक बोर्ड लगा देखा जिसमें लिखा था कि इस नदी का पानी प्रदूषण मुक्त है, आप इसे सीधे पी सकते हैं। मैं सोच रहा था कि ऐसा भारत में कब होगा। Cm Hemant कल योजनाओं की प्रगति की करेंगे समीक्षा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन एक जून वर्तमान वित्तीय वर्ष में विभिन्न महत्वपूर्ण योजनाओं की समीक्षा करेंगे। बैठक को लेकर मुख्य सचिव सुखदेव सिंह ने सभी विभागों के अपर मुख्य सचिव, प्रधान सचिव, सचिव और विभागाध्यक्षों को पत्र लिखकर अपने विभाग से संबंधित सभी परियोजनाओं की प्रगति को जोहार पोर्टल पर अपलोड करने का समय दिया है। गौरतलब है कि राज्य सरकार ने सरकारी योजनाओं को गति देने के लिए जोहार परियोजना पोर्टल शुरू किया है, जिसमें नियमित रूप से सभी विभागों की परियोजनाओं की प्रगति रिपोर्ट अपलोड करना है। मुख्य सचिव हर माह इसकी समीक्षा करते हैं। इसका मुख्य उद्देश्य परियोजनाओं को गति प्रदान करना और समय पर पूरा करना और विभिन्न विभागों से जुड़ी समस्याओं को दूर करने के लिए सामंजस्य बिठाकर काम करना है। नेपाल से कनाडा भागने की फिराक में था दिनेश गोप। पीएलएफआई सुप्रीमो दिनेश गोप अगर गिरफ्तार नहीं होता तो वह नेपाल से कनाडा भाग जाता। इसकी योजना हमेशा के लिए कनाडा में रहने की थी। वह नेपाल से कनाडा जाकर बसने के लिए पासपोर्ट तैयार करने की फिराक में था, लेकिन इससे पहले पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर लिया। इस बात का खुलासा उसने पूछताछ में सुरक्षा एजेंसियों के समक्ष किया है। सुरक्षा एजेंसी को दिनेश गोप ने यह भी बताया है कि नेपाल में रहने के दौरान वहां के लोगों से उसके अच्छे संपर्क हो गए थे, इसलिए उन लोगों के सहयोग से ही उसने पासपोर्ट के लिए पेपर तैयार कराया था। जब सुरक्षा एजेंसियों ने दिनेश गोप से आगे पूछताछ किया कि कनाडा जाने के बाद उसकी क्या योजना थी, तब उसने कहा कि कनाडा में ही रहकर वहां कोई रोजगार करता।
सीबीएसई बोर्ड दसवीं बारहवीं सप्लीमेंट्री परीक्षा के लिए आवेदन एक जून से जुलाई में परीक्षा। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई दसवीं और बारहवीं बोर्ड की परीक्षा में अगर आपको कंपार्टमेंट लगा है तो यह खबर आपके लिए है। बता दें, आप सीबीएसई बोर्ड सप्लीमेंट्री परीक्षा देकर अपना रिजल्ट बेहतर कर सकते हैं। इसको लेकर सीबीएसई ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। जारी नोटिफिकेशन के अनुसार सप्लीमेंट्री परीक्षा के लिए छात्र एक जून से एलओसी जमा कर सकते हैं। वहीं दसवीं और बारहवीं बोर्ड की सप्लीमेंट्री परीक्षा सत्रह जुलाई को आयोजित होगी। जारी नोटिफिकेशन के अनुसार छात्र सप्लीमेंट्री परीक्षा के लिए एक जून से एलओसी लिस्ट ऑफ कैंडिडेट जमा कर सकते हैं। छात्र सीबीएसई परीक्षा संगम की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर आवेदन दे सकते हैं। एक जून से पंद्रह जून तक भारत के सभी सीबीएसई अफिलिएट स्कूल में यह प्रक्रिया शुरू की यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए।
धन्यवाद।
साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.